सर्वर बैलेंस बना के रखिएगा, ठीक है? आप लोग को हम पढ़ाए कहाँ तक थे? कहीं तक पढ़ाए होंगे, चाइना के बारे में बता रहे थे। चाइना की कमज़ोर नस क्या थी भाई? ताइवान। अब देखें, हम वीडियो में बनाए थे यूट्यूब पर, मोदी जी भी बात सुन लिए चाइना के, ये उसके ताइवान के दूतावास के लिए। अच्छी बात है, मोदी जी सब बात सुन ले तो क्या पूछना है। फिर हम भी एक बात कहेंगे, हर छः महीना में वैकेंसी निकालिए लड़कों के लिए। <laughs> धीरे धीरे सब बात सुन ले। आगे समझाते हैं। आप लोग की बाबू पीडीएफ की समस्या ना अभी भी सॉल्व नहीं हो पाई है। अब हम ऐसे कैसे बोले, सॉरी भी बोलने में भी शर्म लग रहा है। रीजन क्या है कि टेक्निकल चीज़ ऐसा होता है कि कब सही होगा समझ में नहीं आता है। अब ये पीडीएफ की समस्या कुछ लोग में आ रही है, कुछ लोग में नहीं आ रही है। मेन समस्या ये है, अगर सब में रहता है तो एक कॉमन समस्या होती है। आगे समझा देते हैं हम, तब तक आपको ऐसे दिमाग में तो याद ही रहेगा आप लोग को, वैसे भी तो नक्शा की चीज़ें दिमाग में बैठा के रखेंगे आप लोग। वियतनाम, मलेशिया सब बता दिए थे, फिलीपीन के बारे में बता दिए। सार्क में कितने देश थे बताइए फटाफट। सार्क में आठ देश थे, कौन कौन? मालदीव, श्रीलंका, भारत, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश। समझ में आया कि नहीं आ गया? और आसियान में कितने थे? दस। आसियान में थे दस देश। तिमोर लिस्ट आसियान में आया नहीं था, तिमोर लिस्ट नहीं ना आया था। चलिए सर, हिस्ट्री का क्लास स्टार्ट कीजिए, बीपीएससी देना है। हाँ बाबू स्टार्ट कर देंगे, ज्योग्राफी आपको मंडे से स्टार्ट हो जाएगा। पामीर का पठार चाइना में है, पामीर का पठार चाइना में है बाबू। देखिए आपको पामीर के पठार के बारे में एक दिन शॉर्टकट में भी बताए थे, लेकिन जब आपको पठार पढ़ाएँगे ना एक चैप्टर, देखिए अभी आपको केवल लोकेशन देखना है, पठार अलग से पढ़ाएँगे, समुद्र अलग से पढ़ाएँगे, झील झरना कहाँ अलग से, तो अभी से सब बताएँगे तो कंफ्यूजन हो जाएँगे। ये हिमालय, ये कौन सा है? हिंदुकुश पर्वत, ये हिमालय पर्वत, ये कुनलुन शान पर्वत, ये तीनों मिल जाते हैं ना, इसी को पामीर का पठार कहते हैं, पामीर नॉट के नाम से जानते हैं। ये क्या, क्यों इसे पामीर नॉट के नाम से जाना जाता है? पठार इसे, ये इसे दुनिया का छत कहा जाता है पामीर के पठार को, बहुत ज़्यादा हाइट की वजह से। देखिए ये जो चाइना का है, ये सिंजियांग प्रांत है, इसे तुर्किस्तान के नाम से जानते हैं। ये तिब्बत वाला एरिया है, कब्जा किया हुआ है। ये मंचूरिया का एरिया है, ये मरुस्थलीय एरिया है, ये हान चाइना है, यही ज़्यादा डेवलप है। चीन की राजधानी क्या है? चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? शंघाई। हांगकांग को किससे ले लिया ये? ब्रिटेन से कब्जा में ले लिया उन्नीस सौ संतानवे में। मकाऊ को किससे लिया ये? तो पुर्तगाल से। तो ये तो लीगली है भैया, चलो तुम्हारा था तुमने ले लिया वहां पे, ये अलग बात है। हेनान द्वीप पर क्या है? चीन की नौसेना रहती है। यहाँ तक तो चीन के बारे में समझा दिए थे, चीन की नदियां भी समझा दिए थे। अगर आपको याद होगा तो आप बताइए, ये सबसे ऊपर वाली नदी हांगहो नदी थी। कौन सी नदी? हांगहो नदी। पीली नदी के नाम से जानते हैं हांगहो नदी को। चीन का शोक किसे कहते हैं? हांगहो नदी को। सौरो ऑफ चीन, जब भी किसी का सौरो या हांगहो का शोक कहेगा तो इतना समझिएगा कि वो नदी बहुत ज्यादा मात्रा में बाढ़ लाती है, फ्लड के वजह से। बिहार का शोक कोसी नदी।
कहते हैं कि नहीं कहते हैं? अब उसी तरह यहाँ पे यांगटी सिकियांग नदी एशिया की सबसे लंबी नदी है, चाइना की भी सबसे लंबी नदी है। यहाँ पर आपकी मेकांग नदी है, ये यहाँ से चली गई। इधर जाएगी ब्रह्मपुत्रा, सिंधु, सतलज, ऐसे निकल जाती है। तो ये पानी के लिए भी बहुत बड़ा भंडार है चाइना। चाइना के बाद अब देखिए चाइना में और भी क्या चीज़ है जो क्वेश्चन पूछेगा। चाइना में दो दो मरुस्थल है। एक ये वाला मरुस्थल यानी रेगिस्तान है जिसका नाम है गोबी का मरुस्थल। तो गोबी के मरुस्थल में ठंड ज़्यादा पड़ता है क्योंकि ये धीरे धीरे पृथ्वी के कर्क रेखा से दूर जा रहा है। और यहाँ पर एक मरुस्थल है जिसका नाम है तकला मकान। क्या नाम है? तकला मकान। तकला मकान मरुस्थल कहाँ है? चाइना में है। ये एरिया है सिंजियांग में है तकला मकान। और हांग के ऊपर में ये वाले में क्या है आपका? गोबी मरुस्थल। तो ये गोबी का मरुस्थल। चीन में ये हान चाइना के लोग मंडारिन भाषा बोलते हैं। इसका मुख्य जनसंख्या यहीं रहता है, चाइना के इसी एरिया में रहता है। कुछ भी खा जाते हैं ऐसे चाइना वाले लोग। सर मटेरियल कहाँ से मिले? जहाँ आपको मिल रहा है वहाँ से ले सकते हैं भाई। पीडीएफ का हार्ड कॉपी निकालें सर, उसमें क्या क्या भरना है बता दीजिए। बता देंगे बाबू, अभी पहले समझा दे थोड़ा। एक और का एशिया खत्म कर देंगे ना यहाँ पे, देखिए इतना एशिया खत्म कर देंगे तो फिर आपको पीडीएफ खोल के एक दिन पूरा भरवा देंगे पीडीएफ में। आप देखिए यहाँ दिमाग में नक्शा आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपको? अगर हम अभी बोलेंगे श्रीलंका तो आप क्या मंचूरिया जाएँगे? नहीं नहीं जाएँगे। ये वाला एरिया क्या है? मंचूरिया है। यहाँ पे अब ये देश देखिए, एक मंगोलिया है। ये जो मंगोलिया है, आप नक्शा खोल के देखिए, क्या मंगोलिया की सीमा कजाकिस्तान से लगती है? अपने अपने नक्शा में बताएँगे लोग, क्या मंगोलिया की सीमा कजाकिस्तान से लगती है या नहीं? एटलस खोल के देखिए, अपने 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 बताइए, यस या नो। मंगोलिया क्या कजाकिस्तान से टच करता है? टच करता है तो यस, नहीं करता है तो नो। टच करता है तो यस, नहीं करता है तो नो। यस नो में आंसर देंगे। एटलस खोल के देखिए, नो। यस कौन बोल रहे हैं भाई? नहीं, यहाँ से क्यों देख के बता रहे हैं आप? अपने एटलस में देख के बताइए, यहाँ से देख के नहीं बताना, आप अपने एटलस में देख के बताएँगे तब। अपने एटलस में देख के बताइए, नहीं सटता है, यहाँ से यहाँ नहीं सटता है। देखिए ये कजाकिस्तान है और ये है आपका मंगोलिया। अगर हम आपसे कह दें इन दोनों में साइज में बड़ा कौन सा है, तो जेन्युइन है साइज में कजाकिस्तान बड़ा है। साइज में क्या बड़ा है? कजाकिस्तान बड़ा है। और दोनों में दो तीन खासियत है, दोनों में खासियत देखिए ध्यान से। ये जो कजाकिस्तान है ये भी मरुस्थल है, यहाँ पे भी बहुत ज्यादा स्टेपी मरुस्थल है। कजाकिस्तान में कौन सा मरुस्थल? स्टेपी। और मंगोलिया में कौन सा मरुस्थल है? तो यहाँ पर है आपका गोबी मरुस्थल। मंगोलिया में तो गोबी मरुस्थल है।
ये अलग से बताएँगे हम आपको। दोनों की एक कॉमन विशेषता, दोनों लैंडलॉक कंट्री है। लैंडलॉक कंट्री का मतलब क्या होता है कि जो चारों ओर से समुद्र से घिरा हो मतलब ज़मीन से घिरा हो, समुद्र से नहीं। जैसे नेपाल भी तो लैंडलॉक था, भूटान भी लैंडलॉक है, इवन अफ़गानिस्तान लैंडलॉक है, ये सब के सब लैंडलॉक कंट्री है। तो क्वेश्चन आता है कि दुनिया का सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री कौन है, विश्व का सबसे बड़ा भूबद्ध देश कौन है? तो आंसर होना चाहिए कजाकिस्तान, और रियल में भी कजाकिस्तान है। लेकिन जब आप जाते हैं एग्ज़ाम में तो आपको ऑप्शन बी लगाना पड़ता है। ऑप्शन बी पर लिखा रहता है मंगोलिया, तो ऐसा झूठ क्यों बोल रहा है? तो देखिए ध्यान से समझिए, जब कभी भी रियल आंसर एक नंबर वाला चीज आंसर में नहीं रहता है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड ऑप्शन को क्या करना पड़ेगा, चुनना पड़ेगा। ऑप्शन में ही कजाकिस्तान नहीं रहता है तो मजबूरी में हमें दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री को सेलेक्ट करना पड़ता है। हालाँकि सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री कजाकिस्तान है, दूसरा सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री मंगोलिया है। मंगोलिया एक बफर कंट्री है। देखिए नेपाल भी एक बफर कंट्री, बफर कंट्री उसे कहा जाता है जो दो बड़े देशों के बीच में आ जाता है। जो दो बड़े देशों में आ जाता है तो छोटा देश को हम क्या कहते हैं, बफर कंट्री। समझा कि नहीं? आगे बढ़े, दो बफर कंट्री के बीच में आने वाला एक छोटा देश क्या कहलाता है, दो बड़े कंट्री के बीच में आने वाला छोटा देश बफर देश कहलाता है। ये बफर देश है। चाइना का इससे विवाद चलता है। भारत सरकार को भी यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, लेकिन हमारी इकोनॉमी थोड़ा सा कमजोर पड़ गई है, इस वजह से हमारे बहुत सारे विदेशी प्रोजेक्ट जो है वो थोड़ा सा शिथिल पड़ गया है सब। कोरो हमारी इकोनॉमी थोड़ा डूब ही रही थी कि कोरोना आके उसमें और खतरनाक काम कर दिया। कोरोना ने तो पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था को लेकर डुबा दिया। इतना तो समझ में आ गया आप लोग को। आगे देखिए, मंगोलिया में भारत सरकार ने भी इन्वेस्टमेंट किया है, ऐसा नहीं कर सकते कि नहीं किया है। गवर्नमेंट, मोदी जी तो हथियार की भी बात कर रहे हैं, मनमोहन सिंह की सरकार थी तो उस वक्त में यहाँ पर रिफाइनरी भी खोले गए थे। रिफाइनरी मतलब समझते हैं कि नहीं समझते हैं, मतलब जो पेट्रोलियम वगैरह को छानने के लिए होता है रिफाइनरी, उसको खोला गया था। तो ये हो गया आपका कौन सा जगह, कौन सा हो गया ये मंगोलिया। तो भारत यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी करता है यहाँ पर, क्योंकि मंगोलिया का नस पकड़ के रखेंगे तो चाइना यहाँ से भी उलझा रहेगा। हम तो गवर्नमेंट को कहते हैं, मोदी जी को, कि कहना चाहिए कि हम आपको रिफाइनरी जो है वो फ्री में खोल के दे देंगे, लेकिन आप एक काम कीजिए, आप हमको ये वाला एरिया इसमें सेना का एक अड्डा बनाने के लिए दे दीजिए, सेना की छावनी के लिए। एक नंबर हो जाता कि हमको रिफाइनरी खोलने में क्या जाता है, ओएनजीसी को बोल देंगे रिफाइनरी खोल देगा, और यहाँ पर ना अगर एक सेना का अड्डा मिल जाएगा तो चाइना के लिए सबसे बड़ा सरदर्द हो जाएगा कि चाइना जो है इस एरिया में अपनी राजधानी को लेकर बड़ी चिंतित हो जाएगा कि उसकी राजधानी तक भारत की पहुंच हो गई। और इससे एक और फायदा होगा कि रूस से हमें हथियार खरीदना है तो भारत लाने की जरूरत ही नहीं है, खरीद के यहीं से यहीं डिलीवरी कर दो यहाँ पर, रूस दे भी देगा यहाँ पर। तो यहाँ से भारत सरकार को दुश्मन को चारों ओर से घेरना चाहिए, और मंगोलिया दे भी देंगे लोग, क्योंकि मंगोलिया से इनका अच्छा रिलेशन नहीं है, मंगोलिया बहुत ही गरीब देश है। एक काम कीजिए, आप इसके लिए आप यूनिवर्सिटीज में कोटा बना दीजिए कि आईआईटी हो गया, एम्स हो गया, इन सबों के लिए जितने भारत के अच्छे यूनिवर्सिटी हैं जो आ, मंगोलिया में, उनके लिए हम दो परसेंट चार परसेंट सीट दे देंगे। क्या जा रहा है, सीट बढ़ा दीजिए ना यार, आपको घर से जाना है। एक टीचर जो है आईआईटी या एम्स का, या हम ही हैं, सौ लड़का पढ़े या एक लाख पढ़े, हमको क्या इफेक्ट पड़ता है। तो भारत सरकार को भी सोचना चाहिए।
एम्स हो गया, आईआईटी हो गया, ताकि वो भी एडवांस हो और हमें दे सके। ऐसे तो नहीं देगा ना कोई देश जानबूझ के इतने बड़े से दुश्मनी क्यों लेगा। और सिक्योरिटी साइन कर लो भाई, तुम्हें जो कुछ होगा हम बचाएँगे। अब देख लो भूटान को हम लोग बचाते हैं कि नहीं बचाते हैं। और साक्ष्य भी है, डोकालाम के मुद्दा पे हम लोग भूटान के साथ खड़े थे और चाइना को मजबूर कर दिए थे पीछे हटने के लिए। हम लोगों को चाणक्य नीति के हिसाब से चलना चाहिए यहाँ पर। तो ये एग्रेशन जरूरी है। आप लोग क्या सोचते हैं, क्या हम पगला गए हैं? नहीं यार, हम पगलाए कहाँ हैं। हम इतना बताते हैं कि भारत को, हिंदुस्तान के लोग, हिंदुस्तान की मीडिया, इवन हमारी गवर्नमेंट कोशिश ये करती है कि हमारा सबसे बड़ा दुश्मन पाकिस्तान है। भाई पाकिस्तान को आप छोड़ दो और 2030 तक देखो वो बर्बाद हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी इतनी रद्द हो गई है और वहां पर धार्मिक लोगों का इतना वर्चस्व आ गया है जिसका कोई हद नहीं। जब कभी भी किसी देश की राजनीति में धर्म घुस जाता है ना, तो फिर वो देश आगे नहीं जाता। वहां धर्म घुस गया है, वहां पर अजब अजब कांड करता है। एगो तूफान आने वाला था कोई कराची के पास, तो एगो कह रहे थे कि वहाँ कोई वो है, मतलब धार्मिक चीज है, तूफान नहीं आएगा। अरे भैया यहाँ पे कोरोना में कहाँ गए लोग? ये सब चीज़ों को नहीं देखना चाहिए। तो पाकिस्तान हमारा मेन दुश्मन जो है ना चाइना है। आज चाइना अगर पाकिस्तान का हाथ छोड़ दे ना तो पाकिस्तान भीख मांगने पे चला आएगा। लेकिन हम लोग को इस तरह से लगता है चाइना है, इसको घेर के रखिए, एकदम जरूरी है। मंगोलिया समझ में आ गया, मंगोलिया स्थलबद्ध है। मंगोलिया में कौन मरुस्थल होगा? वही गोबी का मरुस्थल होगा। चाइना मंगोलिया दोनों में जाता है गोबी का मरुस्थल। स्थलबद्ध देश है। इसकी राजधानी क्या है? उलान बटोट। मंगोलिया की राजधानी उलान बटोट। राजधानी सबका याद रहना चाहिए आप लोग को, समझ में आएगी नहीं? पॉलिटी का एडमिशन का क्या हुआ? वो सुतल रहता है लोग एडमिशन, सितंबर में का बैच रहेगा, अभी एडमिशन नहीं लेंगे। सेना के आने से रूस से रिश्ते खराब होंगे? कभी नहीं खराब होंगे भाई। हम आप बताओ भाई, अमेरिका की सेना अंडमान निकोबार के पास आई तो क्या सेना खराब हो गई? नहीं, हमारे और आपके बीच में तो मैत्री संबंध है ना, हम लोग मैत्री संबंध कर रहे हैं, हमारा आपसे रिलेशन है, अच्छा है, काली में खराब होगा। क्या रूस की सेना अफगानिस्तान में आई थी और अफगानिस्तान को 10 साल तक गुलाम बनाई थी, तो ये अफगानिस्तान 10 साल तक किसका गुलाम था? रूस का गुलाम था। अमेरिका भारत से कहते रह गया कि आप हमारी जहाजों को डिगो गार्सिया से एंट्री देने दीजिए, कहां पर हम हमला करेंगे, कहां पर? पाकिस्तान, अफगानिस्तान में, आपके यहाँ से पेट्रोल भरेंगे। भारत नहीं भरने दिया। पाकिस्तान क्या किया, अफगानिस्तान में उतारा और अफगान कहा कि भाई अमेरिका से कि आप हमारे यहाँ उतर जाइए कराची और यहाँ से पेट्रोल भरिए, अफगानिस्तान हमला कीजिए वहां पर। और ये साला पाकिस्तान दुनिया में कैसे कहता है कि हम मुसलमानों के मसीहा हैं। साले तुमने अब अमेरिका से, उससे अच्छा तो मसीहा भारत है कि हम अपनी सरजमीन का प्रयोग नहीं होने दिए अपने अफगानिस्तान पर वहाँ पर। हाँ ये बात अलग है कि वहाँ आतंकवादी ज़्यादा हैं, सब आतंकवादियों का ख़त्म करना, भाई आतंकवाद गलत है, चाहे किसी भी देश में है वो गलत है, यहाँ पे ये नहीं होना चाहिए। कोई व्यक्ति आतंकवाद का समर्थन नहीं करता है, ये एकदम सरासर गलत है। लेकिन भारत की जो नीति रही है वो एकदम स्वच्छ नीति रही है। तो ये समझ में आ गया आप लोग को। तो रूस से इससे रिलेशन गड़बड़ नहीं होंगे, बल्कि और ये टेंशन में ही सारा चौपट हो जाएगा। और रूस अब भारत, रूस कुछ भी हो जाएगा भारत के खिलाफ नहीं जा सकता है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत?
आगे बढ़े भाई, क्या क्या कमेंट कर रहा है ऐसे एक एक लाइन कोई। अरे बेवकूफ कहीं का यहाँ पे कोई बोलता है, कोई बताएगा ज्योग्राफी का एडमिशन कैसे होगा? चोट्टा कहीं का बोले हैं कल एडमिशन होगा, आज ही इसका पगला गया है। ब्लॉक कर देते हैं, रुक इसको जा। कोई बताएगा एडमिशन कैसे होगा? पूछते रहो तू, अब ब्लॉक हो गया है। बोलता है ज्योग्राफी बैच शो नहीं हो रहा है, छोटा बोले हैं कल से होगा तो शो करेगा, इनके आज ज्योग्राफी बैच शो करने लगेगा। यहाँ पे सभी सब खटिया पे सूतने वाला जब को समझ में नहीं आता है कि टॉर्चर करके रख देता है एक बैच कपड़ा। बोल रहे हैं कि अगले मंडे से क्लास स्टार्ट होगा, अभी से ये होगा। देखिए बाबू ध्यान से आगे देखें, ये तो हो गया मंगोलिया। मंगोलिया इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं है आगे। मंगोलिया के बाद अब आगे देखते हैं लोग, ये वाला देश कौन सा है? ताइवान। ताइवान जो है देखिए शुरुआत से समझिए, ताइवान उन्नीस सौ उनचास के बाद यहाँ पर चीन में दो तरह की क्रांति हो गई। दो पार्टी थे, एक पार्टी का नाम था कोमिंटांग पार्टी और एक पार्टी का नाम था आपका कम्युनिस्ट पार्टी। ये दोनों आपस में लड़ गए। कम्युनिस्ट पार्टी वालों ने कोमिंटांग पार्टी को हरा दिया और कोमिंटांग पार्टी वालों को यहाँ से भगा दिया। कोमिंटांग पार्टी के जो लीडर थे उनका नाम था चियांग काई-शेक। चियांग काई-शेक ने पूरी सेना लेकर कहाँ चले गए? ताइवान चले गए। पूरी की पूरी बड़ी भारी भरकम फौज लेके अपनी ताइवान चले गए और ये कहने लगे कि हम यहाँ से फिर एक समय आएगा जब इस पर हमला करेंगे और पूरी तरह से चाइना को अपने कब्जा में लेंगे। ये ससुरे लोले थे वहां पे <laughs> स्कूटर होके ट्रक को खींचेंगे यहाँ पर, समझा? अब ये हो गया। अब यहाँ देखिए ध्यान से, चाइना का जो कम्युनिस्ट पार्टी था ये धीरे धीरे पावरफुल होता गया और कह दिया कि भैया तुम वापस हमारे में मिलो। तो इनको भी समझ में नहीं आता, अपने को स्वतंत्र देश घोषित कर देना चाहिए था। अब जाके इनको समझ में आया। तो फिलहाल तो ये स्वतंत्र देश ही है, इसकी राजधानी ताइपे है यहाँ पर। ताइवान बहुत डेवलप है, दुनिया में सबसे ज़्यादा मोबाइल फ़ोन यहीं की कंपनियां बना देती हैं, पार्ट पुर्जा यहाँ पर। भारत जितने सामान चाइना से लेता है ना, उतना ही सामान सेम रेट पे ताइवान दे सकता है, लेकिन हम लोग चाइना के दबाव में आके ताइवान से व्यापार नहीं करते थे। अभी धीरे धीरे सरकार समझी है यहाँ पर। तो ताइवान हो गया। ताइवान के बारे में एक अलग से पूरा डिटेल और ताइवान, थाईलैंड और ताइवान और थाईलैंड का एक डिटेल वीडियो यूट्यूब पर भी है, आप वहां भी सर्च कर सकते हैं, about Taiwan by Khan sir बता देगा वहां पर पूरा डिटेल से, आधा घंटा का वीडियो है। तो ये ताइवान हो गया यहाँ पर, समझ आ गया कि नहीं आ गया? एक्चुअली यूट्यूब पे क्या होता है कि करंट इशू भी जो जो रहते हैं आदमी उसको भी जोड़ जोड़ के उस पर बता देता है। तो ये हो गया आपका ताइवान। ताइवान जो है वो एक स्वतंत्र देश है। चीन कहता है कि मेरा हिस्सा है और चीन एक पॉलिसी को फॉलो करता है, वन चाइना पॉलिसी। तो लोगों को लगता है वन चाइनीज चाइना पॉलिसी का मतलब होता है कि चीन में एक ही बच्चे हो सकते हैं, गलत है। वन चाइना पॉलिसी का मतलब होता है कि ये चाइना, इसे कहते हैं पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, और इस ताइवान को कहते हैं रिपब्लिक ऑफ़ चाइना, यानी पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ़ चाइना और रिपब्लिक ऑफ़ चाइना दोनों एक ही है, इसको कहा जाता है वन चाइना पॉलिसी। तो भारत भी वन चाइना पॉलिसी पे साइन किए हुए है, जबकि भारत को इस पॉलिसी पर पुनर्विचार करना चाहिए और कोई पुनर्विचार की ज़रूरत नहीं है। चुपचाप मोदी जी को संसद में एक संशोधन प्रस्तुत करना चाहिए कि भारत का जिस जिस देशों के साथ सीमा विवाद है, हम उनसे जितने भी किए गए संधि है उसे पुनर्विचार करेंगे। काम खत्म, पूरा काम खत्म हो गया यहाँ पर। समझ में आया कि नहीं आ गया? आगे बढ़े। मैप का पीडीएफ इंग्लिश में मिलेगा? नहीं मिलेगा भाई। दीपक कुमार जी एनटीपीसी का डेट बढ़ा दीजिए, बढ़ा देंगे। मिशन वन के ज़ीरो, सर आपका वीडियो मेरे अंकल भी देखते हैं, वो का लिए देखते हैं भाई। <laughs> चलिए देखिए, अब आगे बढ़े। धीरे धीरे आपको एशिया समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एशिया समझ में, घमासान देखिए सब सबसे जुड़ा हुआ है सब। हम लोग को भाई देखिए, हम जितने पावरफुल रहेंगे ना, हमें हमला नहीं करना है, लेकिन कम से कम बचे तो रहेंगे। हमारे हिसाब से यहाँ पर ले लेंगे अगर जिस दिन हम अड्डा ना, चीन पगला जाएगा, क्योंकि यहाँ से आ, एक घंटा लगेगा बीजिंग पहुँचने में। आओ साले तू नहीं, तुम थोड़ा बताते हैं हम यहाँ पे। और वहाँ रास्ता एकदम सीधा है, कोई दिक्कत नहीं, मरुस्थल है, मिसाइल मारो यहाँ से वहाँ जाएगा, ब्रह्मोस मिसाइल <laughs> सीधे उड़ा दो यहाँ पर। आगे देखिए, यहाँ एक देश है जिसका नाम है कोरिया। ये देश है कोरिया। कोरिया एक अकेला देश था। कोरिया क्या था? एक अकेला देश था। लेकिन शीत युद्ध में कोरिया में दो विचारधारा फैल गई। एक रूस के साथ रहना चाहता था, एक अमेरिका के साथ रहना चाहता था, जिस वजह से कोरिया का विभाजन हो गया। कोरिया का क्या हो गया? विभाजन हो गया। कोरिया का जब विभाजन हुआ इसमें, तो ये कोरिया दो भागों में बढ़ गया। कोरिया कितने भागों में बढ़ गया? दो भाग में। नीचे वाला हो गया साउथ कोरिया और ऊपर वाला हो गया नॉर्थ कोरिया। साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया दो तरह के क्या हो गए सब? कोरिया हो गए सब। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। नॉर्थ कोरिया जो है आज भी रूस और चीन के साथ है। नॉर्थ कोरिया किसके साथ है? चीन के साथ है। और साउथ कोरिया जो है वो अमेरिका के साथ है, यूएसए के साथ है। नॉर्थ कोरिया में है किंग जोंग पगला, वो कब क्या बोलता है कोई ठीक नहीं। एक बार परमाणु परीक्षण करने जा रहा था तो अमेरिका ने कहा तुम परमाणु परीक्षण नहीं करोगे, तुम पर प्रतिबंध लगा देंगे। तो सोच रहा तीन गो परमाणु बम फोड़ दिया। कहा कि हम तो एक गो फोड़ने वाले थे, अमेरिका मना किया था ना फोड़ने के लिए, इसलिए तीन को फोड़ दिए। <laughs> अरे भाई साहब, ऐसा खतरनाक है यहाँ पर। उसके नीचे वाला है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया बहुत डेवलप है, इस यहीं की है Samsung company. Samsung company actually में वो एक रियल इस्टेट की कंपनी है, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, सड़क, हाईवे, पुल, ब्रिज कंस्ट्रक्शन करती है। दुनिया की सबसे ऊँची इमारत बुर्ज खलीफा सैमसंग ने बनाया है। सैमसंग ने जितना चीज़ों का उसका बिजनेस, उसका केवल दो percent business Samsung mobile phone से आता है। तो आप लोग को लगता है कि सैमसंग मोबाइल फोन है, भाई प्राइवेट बैंक दुनिया में बहुत बड़ी है सैमसंग बैंक, वहां पे इसके केवल दो परसेंट है मोबाइल। तो मोबाइल जो है ना हाथी के उसी दांत की तरह है जो दिखते सबको है लेकिन उससे वो खाना नहीं खाता है। तो सैमसंग का जो मोबाइल का बिजनेस है ये दिखता सबको है लेकिन उससे उसको प्रॉफिट वगैरह उतना ध्यान नहीं देता है। सैमसंग बहुत बड़ी कंपनी है, साउथ कोरिया की है। साउथ कोरिया डेवलप है।
साउथ कोरिया अमेरिका के साथ है, लेकिन साउथ कोरिया अमीर है, परमाणु बम नहीं है। उसके बाद गरीब है और परमाणु बम है। उत्तरी कोरिया के तानाशाही का तो एक से एक नतीजा देखते होंगे, उसके बारे में तो पूछिए मत, तानाशाही इतना खतरनाक है। तो कोरिया जो था वो कितने देशों में था? एक ही देश था। उत्तरी कोरिया, दक्षिणी कोरिया अलग अलग नहीं थे, लेकिन शीत युद्ध में एक अमेरिका के फेवर में गया, एक रूस और चाइना के फेवर में आया, जिसलिए दो भाग में बढ़ गया। उत्तरी कोरिया की राजधानी प्योंगयांग है। प्योंगयांग में अमीर लोग ही बस सकते हैं, गरीब लोग को वहाँ रखने का अलाउ नहीं है। इतना खतरनाक वहाँ का नियम है उत्तरी कोरिया का। दक्षिणी कोरिया की राजधानी सियोल है, बहुत ही डेवलप एरिया है सियोल। वहाँ पर लड़ाई झगड़ा जो नहीं करेगा वो डेवलप रहेगा। अब वो उत्तरी कोरिया जब न तब हम धमकी देता है कि हम परमाणु बम मार देंगे, और उससे कोई उलझता नहीं है। <laughs> जानते हैं क्यों? क्या कहता है पगला? देखिए, उत्तरी कोरिया कहता है कि हम अमेरिका अमेरिका अभी यूरोप यूरोप को नहीं जानते हैं। यह है नीचे वाला दक्षिणी कोरिया, यह है जापान। अगर हमारे पे कोई भी हमला करेगा, कोई भी हमला करेगा, हम इन्हीं दोनों को मारेंगे। <laughs> तो ये दोनों सबको समझाते हैं, सिर्फ़ तू झगड़ा मत करना, हमरा मार देगा यहाँ पे। अब बताइए इस पगला को <laughs> कहता है, अमेरिका को कहता है कि तुम आओ, बिंदास आओ, हमको कोई दिक्कत नहीं है, हम पता है कि तुम बहुत पावरफुल हो, हमको हम हमारे पे हमला होगा, हम सीधे दक्षिणी कोरिया और जापान को मार डालेंगे। हद ये है कि अगर कोई दक्षिणी कोरिया का मूवी या कोई गाना उत्तरी कोरिया का आदमी सुन लेगा तो उसको गोली मार दिया जाता है। तो गाना का सुन रहा था दक्षिणी कोरिया करे? ये खतरनाक नियम है उत्तरी कोरिया का। अमेरिका ने सोचा कि वहाँ के लोगों को बगावत करा देंगे, जिस तरह सऊदी अरब में बगावत करा देगा, इराक में करा दिया कि हमारे यहाँ लोकतंत्र रहेगा, चुनाव नहीं होगा। तो अमेरिका ने कहा कि उत्तरी कोरिया में लोकतंत्र अच्छी व्यवस्था रहती है। तो उत्तरी कोरिया वाला कहा कि अच्छा, मतलब तो नया रणनीति लगा रहा है, कह रहा है कि अगले महीने चुनाव होगा रे, चुनाव में हंड्रेड परसेंट वोट पाया, सीधे बोल दिया तो जहाँ से हमको वोट कम रहेगा पूरा गाँव कटवा देंगे। <laughs> पगला सोचे यार हंड्रेड परसेंट वोट पाया, वहाँ पे अमेरिका चुपे हो गए। <laughs> कहा कि लो हम तानाशाह थोड़े हैं, तुमको ट्रंप को कितना वोटे मिला होगा, हमको देखो हंड्रेड परसेंट वोट मिला, पूरा ईवीएम हैक। उत्तरी कोरिया का कहना नहीं, पागल है पूरा उत्तरी कोरिया। कोरियाई प्रायद्वीप पर दो देश, उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया। अशोक कुमार जी, पीडीएफ में प्रॉब्लम है, ठीक है भाई, पॉलिटी के पीडीएफ में एक पीडीएफ में प्रॉब्लम होगा। इकोनॉमिक्स का क्लास चालू हो जाएगा, लोल बता नहीं देंगे तुमको, जब चालू होगा बता देंगे बाबू, जो क्लास चालू होगा सबको बता देंगे।
किसी को कोई दिक्कत नहीं है? देखिए ध्यान से। ये वाला देश कौन, ये वाला कौन सा है भाई? मंगोलिया है। ये कौन सा है? मंगोलिया है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है ये मंगोलिया में? चीन में देखिए। ये वाला चीन, ये वाला कौन सा है? हाँ ये सिंजियांग है। चीन का ये वाला राज सिंजियांग है। ये वाला राज तिब्बत है। ये वाला हान चाइना है। ये हान चाइना। ये वाला कौन सा आपका? मंचूरिया है। और इसको चीन के लोग इनर इन, इनर मंगोलिया कहते हैं। ये उत्तरी कोरिया दक्षिणी कोरिया नक्शा में बस याद रखेंगे। उत्तरी कोरिया दक्षिणी कोरिया दोनों मिला देंगे तो एक पेनिनसुला बनते हैं प्रायद्वीप यानी तीन ओर से समुद्र से घिरे हैं। कोरियाई प्रायद्वीप पर दो देश हैं सब उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया। सबसे इस साइड में आपको मिलेगा जापान। इस साइड में कौन सा जगह मिलेगा? जापान। ये है आपका जापान। सबसे एकदम पूरब में होगा। और आपको पता है कि सूरज कहाँ से निकलता है? पूरब डायरेक्शन से निकलता है। तो सूर्य की किरणें सबसे पहले किस देश पे पड़ती हैं? ऐसे जनरली जापान पर पड़ती हैं। इसलिए जापान को हम लोग उगते सूरज का देश कहते हैं, एकदम पूरब में आता है। उगते सूरज का देश कहते हैं, एकदम किधर आता है? पूरब में आता है। जापान बहुत ही डेवलप कंट्री है। यहाँ पर टेक्नोलॉजी का तो पूछिए मत, इतना टेक्नोलॉजी है कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं जापान में। जापान में आप यहाँ देखिए उनतालीस सौ आइलैंड है सब। कितने आइलैंड है सर? उनतालीस सौ आइलैंड है सर। छोटे छोटे द्वीप है सर। जापान की कुछ नालियाँ ऐसी हैं जिसपे आप चेहरा देख सकते हैं अपना। <laughs> भारत की नाली लगता है मोबिल डाला हुआ है, उसमें जला हुआ, समझे? तो जापान बहुत ही डेवलपमेंट कंट्री रहता है यहाँ पे। जापान में उनतालीस सौ द्वीप है सब। जापान में कितने द्वीप है सब? उनतालीस सौ द्वीप है सब। और उसके पास पंचुअलिटी वगैरह सब चीज ज्यादा है सब यहाँ पर। आगे देखिए, वो एक आदमी कह रहे हैं कि सर अड़तीस डिग्री समानांतर रेखा क्या होता है। अभी आप नक्शा पढ़िए, अभी सब कुछ नहीं पढ़ सकते। आपको जब बताएँगे ज़ीरो लाइन भारत बांग्लादेश को अलग करता है, मैकमोहन किसको अलग करता है, अभी ये सब पढ़िएगा ना तो फिर वही ट्रेडिशन हो जाएगा। पहले दिमाग में एक बार बैठा लीजिए ना, जब दिमाग में बैठा लेंगे तो सब बता देंगे आगे। उनतालीस सौ द्वीप में सबसे बड़ा द्वीप है होन्सु द्वीप। कौन सा द्वीप है? होन्सु द्वीप है। <clears throat> उनतालीस सौ द्वीप में सबसे बड़ा द्वीप का नाम क्या है? होन्सु द्वीप है। होन्सु द्वीप जो है वो किस लिए फ़ेमस है? तो पेट्रोलियम के लिए फ़ेमस है। किसके लिए? पेट्रोलियम के लिए फ़ेमस है। जापान का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? होन्सु आइलैंड। होन्सु आइलैंड का सबसे किस लिए फ़ेमस है? तो पेट्रोलियम ये पूछा हुआ है। जापान की राजधानी टोक्यो किस पर है? होन्सु आइलैंड पर है। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। किस पर है? होन्सु आइलैंड पर। जापान का सबसे सुंदर शहर किसे कहा जाता है? क्योटो को कहा जाता है। किसे? क्योटो को। किस पर है? होन्सु आइलैंड पर है। क्योटो को। क्योटो। जापान का नागोया शहर है, नागोया। नागोया। नागोया किस लिए है? नोगोर्ना नहीं कर रहे, नोगोर्ना काराबाख तो यहाँ पर है, अजय अजरबैजान आर्मेनिया का। नागोया ये पेट, ये मोटर वाहन के लिए है। ओसाका, यहाँ का ओसाका, जापान का ओसाका, कितने लोग बता सकते हैं ओसाका किस लिए फ़ेमस है? जापान का ओसाका किस लिए फ़ेमस है? जापान का ओसाका बताइए, आंसर दीजिए, किस लिए फ़ेमस है?
सर रेलवे का रजिस्ट्रेशन ओपन कर दीजिए, ओपन कर देंगे बाबू, ठीक है, आप कमेंट मत कीजिएगा। विकास कुमार, आप बताइए। मैनचेस्टर के लिए, चलिए आपका आंसर रटा हुआ है, ठीक है, मानते हैं। टेक्सटाइल के लिए रमेश कुमार जी सही है। देखिए भाई, ध्यान से समझिए। लंदन में, इंग्लैंड में एक जगह है जिस जगह का नाम है मैनचेस्टर। इंग्लैंड का जगह मैनचेस्टर में सबसे ज़्यादा कपड़ा उद्योग होता है। वहाँ पे दिन पूरा मैनचेस्टर में कपड़े का कारखाने हैं, जहाँ देखिए कपड़ा का कारखाना होता है। कपड़ा उद्योग को टेक्सटाइल कहते हैं इंग्लिश में, कपड़ा का कारखाना वहाँ बहुत ज़्यादा। इसीलिए दुनिया का और कोई भी जगह जहाँ पर ज़्यादा मात्रा में कपड़ा उद्योग होता है उसे उस जगह का मैनचेस्टर कहा जाता है। उस जगह का क्या कहा जाता है? मैनचेस्टर कहा जाता है। किसी को कोई दिक्कत नहीं है ना। यानी मैनचेस्टर ओरिजिनली अगर कहीं है तो वो इंग्लैंड में है, लेकिन और कोई जगह जो मैनचेस्टर जैसे कपड़ा उद्योग ज़्यादा मात्रा में होते हैं उसे उस जगह का हम क्या कहते हैं? मैनचेस्टर कहते हैं। जैसे आपको मानते हैं गंगा नदी को बात करते हैं तो गंगा नदी क्यों फ़ेमस है? पानी के लिए फ़ेमस है ना भाई। गंगा से तो ज़्यादा पानी ब्रह्मपुत्र में रहता है, उससे ज़्यादा अमेज़न में है, नील नदी में। गंगा मुख्य रूप से अपनी पवित्रता के लिए जानी जाती है, उसके साथ धार्मिक आस्था लगी है। गंगा के साथ गंगा जी ना लगाओ तो लगता है जैसे कोई अधूरा नाम है, है कि नहीं? गंगा किस लिए प्रसिद्ध है भाई? तो गंगा जी पवित्रता के लिए प्रसिद्ध है। इसी तरह से इटली में एक नदी है जिसका नाम है पो नदी, पो। तो कहा जाता है इटली की गंगा, तो इटली में भी उसे पवित्र माना जाता है, इसलिए उसे इटली की गंगा कहते हैं। किसी को कोई दिक्कत है? तो मैनचेस्टर ओरिजिनली इंग्लैंड में है, वो कपड़ा उद्योग यानी टेक्सटाइल के लिए प्रसिद्ध था, इसलिए दुनिया का और कोई जगह जहां कपड़ा उद्योग ज्यादा होता है उसे उस जगह का मैनचेस्टर कहते हैं। ओरिजिनल मैनचेस्टर नहीं, उस जगह का मैनचेस्टर। तो जापान में सबसे ज्यादा कपड़े की कारखाने जो हैं कहीं, वो कहाँ पर है? ओसाका में है। इसलिए जापान का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? ओसाका को कहेंगे। चाइना में सबसे ज्यादा अगर कहीं पे, कहाँ गया मार्कर, चाइना में अगर कहीं सबसे ज्यादा कपड़ा उद्योग है तो वो है आपका संघाई में। तो चीन का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? संघाई को। जापान का मैनचेस्टर ओसाका को। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को। भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है। समझ आए कि नहीं आएगा? अब इसमें दो क्वेश्चन फंस जाएंगे। पूरी एशिया में कहाँ पे सबसे ज्यादा कपड़ा उद्योग है? तो चाइना के लोग के पास सबसे ज्यादा कपड़ा उद्योग है। तो पूरी एशिया का मैनचेस्टर संघाई को कहते हैं और चाइना का भी मैनचेस्टर संघाई को कहते हैं। समझ में आएगी नहीं? जापान का मैनचेस्टर ओसाका को कहते हैं। लेकिन क्वेश्चन एक बार पूछा था एसएससी ने कि पूरब का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है, मतलब वैसा कपड़ा उद्योग वाला शहर जो सबसे पूरब में स्थित है। तो पूरब का मैनचेस्टर आप ओसाका को कहेंगे, मतलब संघाई को कहेंगे या ओसाका को? बोलिए। पूरब का मैनचेस्टर आंसर देंगे। पूरब का मैनचेस्टर आंसर दीजिए।
आंसर दीजिए। पूरब का मैनचेस्टर। अरे भाई हिरोशिमा नागासाकी में बता देंगे बाबू, अभी पहले आने दो ना। ओसाका, वेरी गुड भैया। एशिया का मैनचेस्टर हम किसको कहेंगे? संघाई को कहेंगे। एशिया का मैनचेस्टर संघाई, एशिया का मैनचेस्टर संघाई। लेकिन पूरब का मैनचेस्टर ओसाका, पूरब का मैनचेस्टर ओसाका। नागो, नागोया किस लिए? मोटर वाहन के लिए। क्योटो सांस्कृतिक राजधानी है। जैसे भारत में संस्कृति के लिए प्रसिद्ध जगह, जगह कौन सा है? बनारस। बनारस बहुत प्रसिद्ध जगह है संस्कृति के लिए, वहां पे काशी विश्वनाथ। आगे बढ़े, टोक्यो क्या है? राजधानी है, टोक्यो राजधानी है। जापान के बारे में अभी इतना तो समझे ना, कितने लोग बता सकते हैं जापान का सबसे बड़ा द्वीप? जापान का सबसे बड़ा द्वीप फटाफट बोलिए। जापान का सबसे बड़ा द्वीप, आंसर दीजिए। ओसाका नहीं भाई, जापान का सबसे बड़ा द्वीप होन्सु, वेरी गुड। जापान का सबसे बड़ा द्वीप होन्सु। जापान का सबसे बड़ा द्वीप बताइए। होन्सु द्वीप किस लिए प्रसिद्ध है? होन्सु द्वीप, होन्सु द्वीप किस लिए प्रसिद्ध है? आंसर देंगे लोग। होन्सु द्वीप किस लिए प्रसिद्ध है? पेट्रोलियम के लिए, वेरी गुड। होन्सु द्वीप प्रसिद्ध है पेट्रोलियम के लिए। होन्सु द्वीप किस लिए प्रसिद्ध है? पेट्रोलियम के लिए। आगे देखिए, ये अब जापान का एक अलग से नक्शा आपको दिखा देते हैं, इसमें जरा क्लियरिटी ज्यादा समझ में आएगी। देखिए ये जापान है, ये बड़ा वाला जो आइलैंड है ना, ये बड़े वाले आइलैंड का नाम क्या है? होन्सु आइलैंड। कौन सा है? होन्सु द्वीप। ये सबसे बड़ा आइलैंड है। इसके बाद आपका दूसरा सबसे बड़ा है होकाइडो। कौन सा नाम है इसका? होकाइडो। ध्यान से देखिएगा, ये ऊपर वाला होकाइडो है और ये नीचे वाला होन्सु है। जापान की राजधानी टोक्यो होन्सु पर है। जापान का शहर सुजुकी, जहां पे सुजुकी गाड़ी बनती है, वो भी यहीं पर है। जापान की का शहर कावासाकी, जिसकी मोटरसाइकिल आती है, वो भी यहीं पर है। जापान में ये एक ऊपर द्वीप है जिसका नाम है होकाइडो। क्या नाम है? होकाइडो। आप अपने जापान के नक्शा में देखिए, सबसे ऊपर वाला आइलैंड होकाइडो होगा। एटलस खोलिए और जापान का सबसे ऊपरी आइलैंड देखिए, होकाइडो।
जापान का सबसे ऊपरी देखिए होकाइडो, नागासाकी दिखा देंगे बबुआ। मैनचेस्टर के लिए नहीं, द्वीप जो है वो पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। मैनचेस्टर के लिए ओसाका है। बकलोलवा को पूछें किस लिए प्रसिद्ध है तो पेट्रोल टंकी का फ़ोटो लगा के भेज रहा है। अभिजीत राज राजपुरोहित, अभिजीत राजपुरोहित, सर मैं इलेवेंथ में हूँ, यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ। आप इलेवेंथ में हो बाबू, आप ये सपना छोड़ दो कि हम किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं। आप बस ये देखो हमें नॉलेज चाहिए, हमें नॉलेज में कोई नहीं हराना चाहिए। आप ये सपना मत देखो कि हमें यूपीएससी करना है या ये करना है, फिर आपके लिए दिक्कत हो जाएगा। यूपीएससी करना है तो दिमाग में ये बैठा के रखो कि भाई हमें नॉलेज बहुत ज़्यादा चाहिए। जापान को देखो तो एक सरसरी नज़र से देखो, जापान का सबसे ऊपर होकाइडो, सबसे ऊपर होकाइडो, नीचे में होन्सु। क्या होकाइडो और होन्सु आपस में जुड़े हुए हैं? नहीं जुड़े हुए हैं। होकाइडो और होन्सु के बीच में समुंदर है, उस समुंदर है। होकाइडो और होन्सु के बीच में क्या है? समुंदर है। कितने लोग बता सकते हैं उस समुंदर के पतले रास्ता का नाम क्या है? आप अपने एटलस में देख के बताइएगा उस पतले रास्ता का नाम क्या है, उस जल संधि का नाम क्या है। जल संधि मतलब होता है समुद्र के बीच का पतला रास्ता, जल संधि। आंसर दीजिए, उस जल संधि का नाम बताइए जो हुंसू और होकाइडो को अलग करती है। होकाइडो आइलैंड और हुंसो को अलग करने वाली पतली रास्ता जल संधि का नाम बताइए जल्दी, नक्शा में देख के। वेरी गुड, सुगारू जल संधि, वेरी गुड। टी से लिखा होगा सुगारू, जापानी भाषा है सुगारू। जापान में टी का कोई मतलब ही नहीं होता, सुनामी लिखता है इसे। जापान भाषा में टी का मतलब कुछ नहीं होता है। तो ये कौन सी जल संधि है? सुगारू जल संधि। कौन सी जल संधि? सुगारू जल संधि। क्वेश्चन पूछा हुआ है बाबू सुगारू जल संधि में, और जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे थे उन्हीं से सुनिए, यूपीएससी का क्वेश्चन है। वह कौन सी ऐसी जल संधि है जिसके अंदर से बुलेट ट्रेन जाती है? भाई साहब समुंदरवा के अंदरवा से बुलेट ट्रेन लेके चल जाता है, यानी बुलेट ट्रेन ले गया ना यहाँ से, तो समुंदरवा के अंदर से लेके बुलेट ट्रेन चल गया। सोचिए ऊपर से ब्रिज बना के नहीं, समुंदरवा के अंदर से बुलेट ट्रेन लेके चला गया जापान। कौन सी जल संधि से? सुगारू जल संधि से। जल संधि का नाम बोलिए, सुगारू जल संधि। सुगारू जल संधि बुलेट ट्रेन उसको कहाँ से लेके चला गया? समुंदर के अंदर से लेके चला गया। देखिए इसको, समुंदर के अंदर ये जाती है बुलेट ट्रेन, बाहर से पूरा शीशा लगाया हुआ है और अंदर बुलेट ट्रेन लेके चला गया।
इतना भयानक है देखिए, ऐसे समुंदर है ना, एक शीशे का इस तरह से दीवार लगा दिया है। ये दीवार ऐसे शीशे का है। ये दिख रहा होगा आपको ये। इसके अंदर देखिए ये बुलेट ट्रेन लेके चला गया। समुंदर, मछली देखती होंगी सब किसी जो कौन चीज़ आ रहा है इतना खतरनाक। सोचिए जापान कितना डेवलप है। वही जापान हमारे भारत में अहमदाबाद के बीच में ट्रेन बिछाएगा, बुलेट ट्रेन को बिछाएगा। समझ में आया कि नहीं आ गया? भारत में बुलेट ट्रेन का होना ज़रूरी है, लेकिन उससे भी कहीं ज़्यादा ज़रूरी है जितना पैसा बुलेट ट्रेन में मोदी जी लगा रहे हैं। अच्छी बात है देश में बुलेट ट्रेन रहना चाहिए, हमारे देश के लिए गर्व की बात है। लेकिन मोदी जी, आप उस पैसे को बुलेट ट्रेन को 10 साल अगर लेट भी कर दीजिएगा ना, तो बस यही कहा जाएगा कि हाँ भारत में बुलेट ट्रेन लेट से आई है। लेकिन देश को जरूरत क्या है कि जो ट्रेनें आपकी चल रही हैं ना इंडियन रेलवे की, आप मेहरबानी करके उन्हें टाइम से कर दीजिए। टाइम से नहीं कीजिए, कम से कम इतना कीजिए कि भाई मैक्सिमम कोई भी ट्रेन एक घंटे से ज़्यादा लेट नहीं होनी चाहिए। आप इस पे इन्वेस्टमेंट करिए, देश का जनता पैर धो के पिएगा आपका। क्योंकि कोई प्रधानमंत्री, चाहे नेहरू से लेके आप इवन नरेंद्र मोदी आपसे भी कहते हैं, कोई ने ये नहीं सोचा कि एक आदमी, एक बच्चे का, हम आपको बताते हैं इंडियन रेलवे की हकीकत आप बताएँगे। देखिए, अगर किसी लड़के का शाम में कोई कोई एग्जाम है, शाम को चार बजे एग्जाम है, शाम को चार बजे दिल्ली में, सपोज कीजिए शाम चार बजे उसके बैंकिंग का एग्जाम है दिल्ली में, और वो पटना से ट्रेन पकड़ता है या गुजरात से ट्रेन पकड़ता है, मध्य प्रदेश से कहीं से ट्रेन पकड़ता है, और वो ट्रेन कहती है कि हम आपको सुबह आठ बजे एएम में हम दिल्ली छोड़ देंगे, सुबह आठ बजे दिल्ली छोड़ देंगे। यकीन मानिए कोई लड़का इस ट्रेन को नहीं पकड़ेगा, क्योंकि उसको पता है कि साला आठ बजे बोल रहा है सुबह में, ये रात में आठ बजे भी पहुंचा देगा, कंफर्म नहीं है। सोचो यार, हम लोग अपने ट्रेन पे भरोसा नहीं करते, एक दिन पहले जाते हैं लोग, और कोई नहीं जाएगा, और चले जाओगे तो एग्जाम छोड़वा देगा ये ट्रेन आपको। दिल्ली से पहले गाजियाबाद में छह घंटा रोक देता है। ये हाल हो गया। तो रियल में हमारे देश में जिनको पैसा है वो ट्रेन से, बुलेट छोड़िए ना, बुलेट जहाज से चला जाएगा जिनके पास, क्योंकि दोनों का किराया सेम आने वाला है। जितना बुलेट ट्रेन का आएगा उतना ही हवाई जहाज का आता है, कम नहीं आएगा, महँगे हैं दोनों में। लेकिन ज्यादा ध्यान इस पे देना चाहिए। हाँ, बुलेट ट्रेन आ रही है, अच्छी बात है, देश के लिए गर्व की बात है, लेकिन एक होता है गर्व की बात और एक होता है कि हमारी जरूरत क्या है। तो मुख्य जरूरत ये है, वरना बुलेट ट्रेन आप देखेंगे तो लालू जी के समय से ही इसका प्रस्ताव है, 2005 से प्रस्ताव है इसका बुलेट ट्रेन का, और 2020 आ गया और 25 तक तो आने वाली नहीं है ये। यहाँ पर तो ट्रेनों पर भी ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। तो कौन सी जल संधि है जहां से आपकी बुलेट ट्रेन जमी आती है? सुगारू जल संधि। कौन सी जल संधि? सुगारू जल संधि। समझ में आ गया? मेरे एटलस में <laughs> शशिकांत कुमार कर सर, मेरे एटलसवा में सुगारू जल संधि देवे नहीं किया है। <laughs> अरे भाई खोजिए, उसमें दिया होगा।
सर टाइम से पहले चलने लगी है ट्रेन। ले भाई साहब, ये कोनो नेता होता पढ़ रहा है का? टाइम से पहले चलने लगी है ट्रेन। भैया लॉकडाउन में कौन ट्रेन में चल रही है? <laughs> लॉकडाउन में तो ट्रेन भुला गई थी एगो। <laughs> कौन ट्रेन भुला गई थी उसको? दिल्ली जाना था, उड़ीसा चल गई थी। <laughs> एक से एक पगला था तो उसको घुमा रहा था पूरा इंडिया। भाई अभी की नहीं स्थिति है। ये हो गया आपका होकाइडो द्वीप, ये हो गया होन्सू द्वीप। होकाइडो द्वीप और होन्सू द्वीप, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। नीचे वाला जो द्वीप है इसका नाम है क्यूसू द्वीप। क्या नाम है इसका? क्यूसू द्वीप। इसी के पास आपका नागासाकी है। कहां पर है? नागासाकी। और यहाँ पे सी क्यूकू द्वीप के पास यहाँ पर है आपका हिरोशिमा। तो नीचे में नागासाकी और हिरोशिमा है। क्या है? नागासाकी और हिरोशिमा। नागासाकी और हिरोशिमा पर बम गिराया गया था। क्या गिराया गया? बम गिराया गया। देखिए ध्यान से आगे, 6 अगस्त 1945, 6 अगस्त 1945 को कहां गिराया गया? हिरोशिमा में। नाम क्या था? Little boy. नाम क्या था? Little boy. बना किसका था? यूरेनियम का। हर चीज पूछता है, याद रखना भाई। लिटिल। उसके बाद 9 अगस्त को गिरा दिया गया। 9 अगस्त को गिराया गया कहां पर? नागासाकी में। नागासाकी में। नाम क्या था इसका? फैटमैन। बना किस चीज का था? तो ये बना था प्लूटोनियम का। किसका? प्लूटोनियम का। अभी हम आपको सब दिखा देते हैं प्लूटोनियम का। पहले याद करने का तरीका देखिए। अब बुढ़ौती आ गया है, लगातार क्लास लेने के बाद अपनी क्या हाथ पर सब बंद हो जाता है, सुबह से क्लास ले रहा है। देखिए नौ पहले आता है या छः पहले आता है? भैया पहले छः आता है, तो डेटवा तो याद रहता है छः अगस्त और नौ अगस्त। लड़का को यही भूल जाता है कि पहले नागासाकी पे मारा कि पहले हिरोशिमा में। तो बताओ भाई, एबीसीडी में पहले एच आएगा या एन आएगा? एबीसीडी में एच फॉर हिरोशिमा आएगा, एच आएगा तो पहले हिरोशिमा पे गिरा था, उसके बाद एन आएगा तो बाद में नागासाकी में गिरा था। ये तो समझ में आ गया। उसके बाद कोई बच्चा जब पैदा होता है तो छोटे बच्चा ना रहता है, इसलिए उसका नाम था, पहले वाले का नाम था लिटिल बॉय। और जब वो बड़ा होता है तब ना उसका नाम रहता है फैट मैन, कि मैन थोड़ी होता है, पहले बच्चा होता है फिर बड़ा होता है, आदमी बनता है फिर मोटाता है। तो पहले वाले का नाम लिटिल बॉय और दूसरे वाले का नाम फैट मैन। पहले का नाम लिटिल बॉय, दूसरे का नाम फैट मैन था। पहला किसका बना था? यूरेनियम का, तो सबको यही पता रहता है कि परमाणु बम यूरेनियम का होता है। लेकिन दूसरा किसका बना था? प्लूटोनियम का। दूसरा प्लूटोनियम का। तो जापान एक ऐसा देश है जिसपे दो दो परमाणु बम मारा गया और 2011 में उसका खुद का परमाणु रिएक्टर ब्लास्ट कर गया। <laughs> जापान करमपोर है वहां। देखो भाई, <laughs> दो तो परमाणु बम अमेरिका मार दिया, 2011 में उसका खुद का ब्लास्ट कर गया था। फुकुशिमा परमाणु संयंत्र 2011 याद होगा, वहां पर बहुत ज्यादा तबाही आई थी।
जापान ने कसम खा लिया था कि हम 2050 के बाद कोई भी न्यूक्लियर रिएक्टर से बिजली नहीं बनाएँगे। कहा कि सोचो बार बार हमारे यहाँ फट जाता है। सबसे ज़्यादा सुनामी कहाँ आ जाती है सब? जापान में आ जाती है। भूकंप वगैरह जापान में चले आते हैं सब यहाँ पर। जापान समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को कोई दिक्कत नहीं है जापान में। आगे समझे, ये अब परमाणु बम दिखता कैसे है और जापान पे मारा क्यों था? इसके दो रीजन है। देखिए, परमाणु बम जो मारा गया था, उसे मारा गया था बी बाम, बी फिफ्टी टू नामक विमान से। किस विमान से मारा गया था? बी फिफ्टी टू नामक विमान से मारा गया था। यह है आपका परमाणु बम। इस शेप में होता है आपका एटम बम। ये है। अब ये एटम बम काम कैसे करता है, ये आपको अलग से बताना पड़ेगा केमिस्ट्री में, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय फ्यूजन। लेकिन मारा जिस जहाज़ से गया था, उस जहाज़ का नाम था बी फिफ्टी टू। आज भी ये जहाज़ अवेलेबल है दुनिया में, बी बावन जहाज़ है। ये आज भी बम गिराता है। वियतनाम में यही बी बावन ने बम गिराया था। ये दो विमान बड़ी खतरनाक है। देखिए, ये है आपका परमाणु बम, दिख रहा है? और ये है वो जहाज़ जिसमें लाद के लाया गया था। जिस जहाज़ में लाया गया था उस जहाज़ का नाम था बी फिफ्टी टू, बी बावन। ये आठ इंजन का जहाज़ था, दो इंजन यहाँ, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दो इंजन, आठ इंजन का जहाज़ था। और ये था आपका एटम बम, परमाणु बम। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? किसी को दिक्कत? यही परमाणु बम गिरा दिया गया था जापान के ऊपर। परमाणु बम से लोगों को लगता है कि बड़ी खतरनाक होगा। भैया एक बात बताते हैं आपको, पहली बात एकदम दिमाग में समझा, परमाणु बम खतरनाक नहीं होता है। परमाणु बम एक तरह का हाईली रेडिएटेड पॉल्यूशन है। परमाणु बम बम नहीं है भाई, ये एक तरह का प्रदूषण है, समझे? कोरोना क्या है? बम है नहीं, ये प्रदूषण है, हमसे आप में फैल रहा, आपसे उसमें फैल रहा, जान ले ले रहा है। ऐसे ही परमाणु बम होता है। परमाणु बम का रेडिएशन कोरोना से भी छोटे होते हैं सब, और इसका असर हजारों साल तक रहता है और ये हवाओं में फैल जाता है। जो इसको सूंघता है ना, उसका रेडिएशन हो जाता है, दो से तीन दिन के अंदर उसका फेफड़ा, किडनी, गुर्दा सब सड़ जाता है, मर जाता है आदमी। तो परमाणु बम मान के चलिए कि दिल्ली में अगर फट गया तो हरियाणा के लोग तीन चार दिन बाद मरना चालू हो जाएँगे परमाणु बम से। तो परमाणु बम दिमाग में, हम लोग छोटे थे तो हम लोग को लगता होगा इसे बम फटेगा, तबाही मचेगा, इससे आग निकलेगा। ये भाई जहां गिरता है वहां आग निकलता है, ये नो डाउट इसमें है, लेकिन बाकी लोग मरते हैं तो पॉल्यूशन की वजह से। परमाणु बम जो है वो एक तरह का प्रदूषण है, दिमाग में बैठा लेना। Atom bomb is nothing more but it is very harmful radiative pollution. समझ आ गया कि नहीं आ गया? इसका असर बहुत ज्यादा पड़ता है। तो कोई भी प्रदूषण उसे कम करने का तो उपाय है, तो इसे कम करने के लिए बोरिक एसिड का छिड़काव किया जाता है। किसका छिड़काव किया जाता है? Boric acid. लेकिन याद रहना चाहिए, जो आदमी पहनने जाता है पूरी तरह से पीपीई किट होना चाहिए उसके पास। पीपीई किट, डॉक्टर वाला पीपीई किट नहीं, वो एटम बम वाला अलग ही होता है पीपीई किट। बोरिक एसिड, कौन सी एसिड? Boric acid. अगर बोरिक एसिड नहीं है ना तो प्याज, प्याज। प्याज जो होता है ना, परमाणु बम के रेडिएशन को सोख लेता है। तो अगर परमाणु बम कहीं मार दिया आपको, सपोज़ के लिए मान लीजिए सुनाया कि परमाणु बम चल गया है यहाँ पे तो क्या करना चाहिए? कमरे से नहीं निकलना चाहिए एक हफ़्ता तक। रजाई गद्दा जितना है उसको ओढ़ के चुपचाप एक हफ़्ता वैसे ही रहिए, पानी उनी नहीं है निकलिए ससुरा, पानी उनी है तो कहीं इन्ने उन्ने से एक बोतल रख लीजिए, एक हफ़्ता तक वहीं रहिए। प्याज उयाज है ना तो कूच काच के अगल बगल में रख लीजिए वहाँ पर, क्योंकि वो हवा में फैल चुका है, आपको दिखेगा नहीं, आप सूंघेंगे तो नॉर्मल रहेंगे, एक हफ़्ता बाद पूरा गल जाएगा, गलने लगेगा फेफड़ा उपड़ा। यहाँ पर परमाणु बम से प्रदूषित एक आदमी का दिया था नहीं, फेफड़ा इधर छेद हो गया था पीठिया में, यहाँ पर वो एक तरह का प्रदूषण है, समझा है, इसलिए लोगों की जान जाती है। अमेरिका ने मार दिया यहाँ पे, काहे मारा? तो ससुरा जापानो खचरा था, जापान का है खचरा था। तो देखिए जापान ने जाके परमाणु बम मार दिया, सॉरी जापान गया ना तो अमेरिका के ऊपर हम बम हमला गिरा कर दिया। आप कहेंगे कि सर अमेरिका यहाँ है, जापान यहाँ है, इस ससुरा ऐसे जाके काहे हमला किया और ये ऐसे जाके काहे हमला किया? तो भैया ऐसे हमला नहीं हुआ है, रियलिटी में ये दोनों देश बहुत करीब हैं। आप देखिए ध्यान से, कमेंट इतना करता है सब ना, समझे में नहीं आता, पढ़ने आया है कि कमेंट करने आया है। दिमाग कौन दिन खिसियाएगा तो कमेंट बंद कर देंगे। देख बबुआ, पृथ्वी जो है ना वो गोल है। पृथ्वी क्या है? गोल। तो अभी देखिए यहाँ ध्यान से, ये जापान दिख रहा है, ये हमारा इंडिया दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है यहाँ? अरे यहाँ इंडिया दिख रहा है, ये चाइना है, और ये देखिए ये अमेरिका है, अमेरिका है, समझ आए कि नहीं? तो पृथ्वी को आप गोल है, इसको दो जगह से काटे हैं, तो जहाँ से काटेंगे वो जगह दूर हो जाएगा। तो हम लोग जनरली प्रशांत महासागर से काट देते हैं, इसलिए अमेरिका एक और आ जाता है, जापान दूसरी हो जाता है, इसलिए दोनों में दोनों लगते हैं दूर है, बस दोनों बहुत करीब है। इंडिया से जापान से अमेरिका जाना है तो ऐसे जाते हैं लोग, यहाँ पर बीच में इंडिया का कोई काम ही नहीं है। देखिए ना, जापान से अमेरिका जाना है तो ऐसे चल जाइए, अमेरिका से आना है तो ऐसे आ जाइए। बीच में एक आइलैंड था जिसका नाम था हवाई द्वीप। क्या नाम है? हवाई द्वीप। इसकी राजधानी है होनोलुलु। राजधानी क्या है? होनोलुलु। हवाई द्वीप था। हवाई द्वीप पर अमेरिका ने बहुत बड़ा नौसेना का अड्डा बनाया था। जापान ने देखा कि साला इस हवाई अड्डा से हम पर हमला करेगा, इसलिए जापान ने अचानक उठा और तीन घंटे के अंदर अंदर ये हवाई द्वीप का पूरा नौसेना का अड्डा उड़ा दिया। यहाँ बाल बच्चा मुर्गा मुर्गी सबकी जान ले लिया। अमेरिका के 200 लड़ाकू जहाजों को वहीं मार के गिरा दिया। पानी वाले 80 जहाज़ मार के गिरा दिए। भारतीय नौसेना के पास 80 गो जहाज़ है। सोचिए उस समय 1945 में जब हम लोग गुलाम थे ना, 1942 में, तो भी मार के गिरा दिया वहां पर। हम लोग के पास आज भी 80 गो जहाज़ है, लड़ाकू जहाज़ है, पानी वाली, समझ आया कि नहीं? 200 जहाज़ उड़ने वाली मार के गिरा दिया, दो तीन हजार के आसपास आदमी मार के गिरा दिया। अमेरिका पूछा रे साला चोट्टा हमको काहे मारा रे? तो जापान कहा कि देख भाई, तुमको मारना मजबूरी था। तो अमेरिका कहा कि क्या मजबूरी था? कहा कि तुम इतना तेज़ी से डेवलप कर रहा था कि हम तुमको डेवलप करते तो हम तुम्हारे बराबरी थे। तुमसे आगे निकलने का एक रास्ता हम निकाले कि हम खुद थोड़ी रफ्तार से चलेंगे और तुमको खींच देंगे पीछे। तो हम लोग बहुत आगे निकल जाएँगे। तो हम आगे निकल गए। तो अमेरिका कहा कि तुमको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। जापान ने कहा कि इससे तुम्हें कीमत चुकानी पड़ेगी। सोच समझ के हमला किए हैं, कीमत चुकानी पड़ेगी। तब तक अमेरिका के वैज्ञानिकों ने बना लिया परमाणु बम। और दुनिया में किसी को परमाणु बम का पता नहीं था। जापान ने कहा, क्या कर लोगे सोचा बम में तो चलाओगे, तोपे गोला चलाओगे। ये सोच रहा परमाणु बम चला, खोज कर लिया। और परमाणु बम जब खोजा तो ये तो पहले से बिखियाइल था। बिखियाने का मतलब समझते हैं, suddenly high level of angriness is known as बिखिया जाना। देहात के भाषा में बोलते बिखिया गया, मतलब समझिए अचानक उसको बीख आ गया। बिखिया के अमेरिका गया ना, धाए धाए मारा परमाणु बम दुद्दू को। और कहा कि अमेरिका तुम सरेंडर, जापान तुम सरेंडर कर, ना तो तीसरका टोक्यो में मारेंगे। तो जापान ने सरेंडर कर दिया, कहा कि हम ना लड़बो। जापान ने उसी समय कहा कि भाई साहब युद्ध से कोनो फायदा नहीं होता है। तो जापान ने कहा कि हम अपनी सेना ही नहीं रखेंगे, अगर कोई देश हमारी सुरक्षा की गारंटी ले। तो अमेरिका कहा ठीक है ठीक है ठीक है, हम तुम्हारी रक्षा करेंगे, जब तक दुनिया है हम तुम्हारी रक्षा करेंगे, तुम सेना मत रखना। जानते हैं अमेरिका क्यों कहा? क्योंकि इसकी रक्षा करने के लिए यहाँ अमेरिका की सेना रखनी पड़ेगी। और उस समय चल रहा था शीत युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शीत युद्ध, कोल्ड वार। कोल्ड वार में ये अमेरिका चाहता था रूस को दबा दे। अब उसको देखा कि रूस यहाँ है, चाइना यहाँ है, हमारी नौसेना यहाँ रहेगी, क्या टेंशन है, यहाँ से हम रूस को भी देख लेंगे, यहाँ से चाइना को देख लेंगे, यहाँ से एशिया को देख लेंगे। आज भी जापान की रक्षा की जिम्मेदारी किसकी है? जापान की रक्षा की जिम्मेदारी अमेरिका की है। जापान के पास अपनी फौज नहीं है, समझ में आया? इसलिए जापान सेना पे उतना पैसा खर्च नहीं करता है। किसी को दिक्कत नहीं? सर एटलस में हिरोशिमा पर हिरोशिमा है। अरे भाई होन्शु पर हिरोशिमा, हाँ वहीं पे है बाबू, होन्शु के नीचे है हिरोशिमा, थोड़ा देख लीजिएगा उसको। देखिए आप जापान के रहने वाले नहीं है ना, इसलिए आपसे ये नहीं पूछेगा। अब आप बताइए कोई अमेरिका के लड़का से ये पूछेगा कि पटना बिहार में है कि मध्य प्रदेश में? अमेरिका के लड़का को पटना क्या मतलब बनता है, समझे? तो बाहर के लोग के लिए उतना नहीं है। आगे समझिए, जापान जो था, जब अमेरिका ने इस पर परमाणु बम मारा तो जापान का एक द्वीप था जिसका नाम था क्यूरियल द्वीप समूह। क्यूरियल द्वीप समूह, क्यूरियल द्वीप समूह को रूस ने कब्जा कर लिया। किसने कब्जा कर लिया? रूस ने कब्जा कर लिया था क्यूरियल द्वीप समूह को। तो कहेगा कि जापान के ऊपर में स्थित द्वीप समूह किसने कब्जा कर लिया है? जापान का क्यूरियल का किसने कब्जा कर लिया? रूस ने कब्जा कर लिया। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? लेकिन ये पहले ही सब कब्जा कर लिया था। हालाँकि ये क्यूरियल द्वीप समूह जो है ना, वो जापान का था भी नहीं, ये रूस का ही था। 1905 में देखिए सर, इसको इसको देखिए, 1905 में इस जापान ने इस रूस को हरा दिया।
गजब है ये ससुरा, इतना खचरा। ये जापान ने इस रूस को हरा दिया 1905 में और फिर 1906 में भी हरा दिया। <laughs> अरे बाप रे, इतना खतरनाक था ये जापान, इसका कोई टेक्नोलॉजी का तुलना नहीं कर सकते, बहुत डेवलप। परमाणु बम नहीं रहता ना तो अमेरिका के जगह पे आज पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में दो लोग होते, एक हिटलर का जर्मनी और हिरोहितो का जापान। ये दो इतने आगे जा रहे थे जिसका कोई हद नहीं। लेकिन याद रखिएगा, अत्यधिक अहंकार रावण को नहीं छोड़ा। तो फिर तू लोग कौन डेगची का मसाला है। रावण शनि भगवान को कांख में रख लिया था, सूरज भगवान आए थे छुड़ाने के लिए तो कहा कि तेरे बकलो शनि के दबलो यहाँ, भाग यहाँ से। समझ आया कि नहीं आ गया? इतना खतरनाक था रावण वहाँ। तो ये अहंकार नहीं करना चाहिए यहाँ पर। जापान ये रूस ने हरा, <laughs> रूस को हरा दिया था, लेकिन जब परमाणु बम पटका गया तो रूस देखा कि अब फायदा है, इसलिए इसका कौन सा द्वीप ले लिया? क्यूरियल द्वीप समूह को ले लिया। कौन से द्वीप को ले लिया? क्यूरियल द्वीप समूह को। तो क्वेश्चन पूछेगा, रूस और जापान के बीच में कौन सा द्वीप विवादित है? क्यूरियल। आप देखिए जापान का सबसे ऊपरी आइलैंड का नाम होगा क्यूरियल। अपने नक्शा में देखिए क्यूरियल आइलैंड। देखिए बाबू, एक लड़का कह रहा है सर आप ताइवान वाला वीडियो बनाए थे, मोदी जी बात मान लिए। आधार कार्ड वाला एक बार यूट्यूब पे वीडियो बनाए थे कि हमारे यहाँ आधार कार्ड एक महीना लग जाते हैं, मोदी जी मान लिए कि सौ रुपया दीजिए आधार कार्ड तुरंत सुधार कर लीजिए। <laughs> हम बोले थे भारत को एवॉक्स विमान की जरूरत है, मोदी जी तुरंत फाल्कन खरीद लिए। आप कह रहा सर एगो कोको द्वीप पे भी बना दीजिए। अभी उस पर गवर्नमेंट एक्शन नहीं लेगी, क्योंकि हम भी बात किए वहाँ थिंक टैंक पर, वहाँ पर तो वो अभी उतना एक्शन नहीं लेंगे। हालांकि हम वीडियो बना देंगे, आप बोलिएगा हम कोको द्वीप वाला बना देंगे, डन डन, आज आज ही बना देंगे, ठीक है। और कोई दिक्कत यहां तो समझ में आ गया। एक बाबू साहब का क्या कहना है, श्री रंजन जी, श्री रंजन, सृजन है, श्री रंजन नहीं सृजन, बुढ़ा गए हैं ससुरा, आंखियों काम ना कर रहा है। सृजन, सृजन जी का क्या कहना है? सृजन जी का भी अच्छा बात कहना है। सृजन जी यह बात कह रहे हैं कि सर साउथ एशिया में सार्क हो गया, साउथ ईस्ट एशिया में आसियान हो गया, तो ईस्ट एशिया में कौन हुआ? ईस्ट एशिया में तो ईस्ट एशिया में हुआ एशियन टाइगर। ईस्ट एशिया में हुआ एशियन टाइगर। देखिए एशियन टाइगर क्या, ये इधर का कोई ग्रुप है नहीं, क्योंकि उधर कोनो देश नहीं है, सब चाइना है इधर इस समय। एशियन टाइगर आगे समझाएंगे एशियन टाइगर क्या होता है। एशियन टाइगर में चार, जापान समझ में आ गया।
जापान के ऊपर वाला होकाइडो से ऊपर क्यूरियल द्वीप समूह जो किससे विवादित है? रूस से। देखिए, ये रूस से विवादित है, ये होकाइडो है, होन्शू और होकाइडो को जोड़ने वाली जल संधि सुगारू जल संधि बुलेट ट्रेन जाता है। कौन सा ट्रेन जाता है? बुलेट ट्रेन जाता है। अब देखिए, एशिया में कुछ ऐसे कंट्री हैं जो ससुरे बड़ी तेज़ी से डेवलप करते हैं सब, भयानक डेवलप करते हैं सब, जिसमें आता है एक तो साउथ कोरिया, और ये भाई साहब, साउथ कोरिया बड़ी तेज़ी से डेवलप मारता है यहाँ पर। साउथ कोरिया, ताइवान, ये भी बड़ी तेज़ी से भागता है। हांगकांग, ये भी बड़ी तेज़ी से भागता है। हांगकांग अब ना चाइना का हिस्सा बना है, उन्नीस से पहले तो ये स्वतंत्र था ना, तो अभी भी हांगकांग को काउंट किया जाता है। सिंगापुर, ये चार ठो इतना तेज़ी से डेवलप करता है सब कि इन चारों को क्या कहा जाता है? एशिया का टाइगर, एशियन टाइगर। क्यों? टाइगर बड़ी तेज दौड़ता है। क्या करता है? दौड़ता है। आपको पता है हर मामले में शेर से अच्छा टाइगर होता है, इसलिए भारत का राष्ट्रीय पशु शेर नहीं है, टाइगर है। हर मामले में टाइगर अच्छा, टाइगर में बस एक खराबी है, अगर वो किसी शिकार को दौड़ा रहा है, सपोज़ किसी हिरन को दौड़ा रहा है खाने के लिए, और हिरन थोड़ा दूर भाग गया है, और वो देख रहा है नहीं कि हिरन के बगल में यहाँ पर कोई घोड़ा है या फिर कोई गाय है या कोई बकरी है, तो देखेगा हिरन तो दूर चला गया, छोड़ो हम इस बकरी का शिकार करके खा जाते हैं। यही टाइगर में खराबी होता है, वो शॉर्टकट देखता है, लेकिन शेर ऐसा नहीं है। साला हिरन को दौड़ाए हैं तो हिरने को खाएँगे, चाहे बीच में कुछ आ जाए, हम नहीं आए हो ओकरे खाएँगे। इसीलिए उसको जंगल का राजा कहा जाता है, बहुत जीत होता है उसमें। तो एशियन टाइगर किसे कहा जाता है? चार देश है, याद कैसे रखेंगे ऊपर से, कौन कौन? दक्षिणी कोरिया, ताइवान, हांगकांग, सिंगापुर। दक्षिणी कोरिया, ताइवान, हांगकांग, सिंगापुर। आँख बंद करिए, बोलिए दक्षिणी कोरिया, दक्षिणी कोरिया के नीचे ताइवान आएगा। दक्षिणी कोरिया, ताइवान, दक्षिणी कोरिया, ताइवान, हांगकांग। हांगकांग को कहता है चीन मेरा है, दक्षिणी कोरिया को, ताइवान को कहता है मेरा है। कुछ दिन बाद दक्षिणी कोरिया को भी कहेगा मेरा है। हमारा जानते हैं क्या मन करता है? कभी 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 मेरा मन करता है ना, हम कहेंगे तो हंसेंगे कि चाइना को छुट्टा छोड़ दे और कहीं तुमको जिसको जिसको कब्जा करना है पूरा कब्जा कर लो। तुम कहो कि मंगोलिया मेरा है ले लो, उत्तरी कोरिया मेरा है ले लो, ताइवान तुम्हारा है ले लो, सब ले लो। और ऐसा रहता ना कि भारत का कमान एक साल के लिए मेरे पास आ जाता, हम कहते सोचा चाइने मेरा है लो, तू ससुरा बटोर धीरे धीरे तनी तनी एक बार होलसेल ले लो। बड़ी दिमाग खराब होता है, सब एक बापे का है। एक जानते हैं चाइना को बिहारी लात खोज रहा है। बिहार में लात मारा जाता है तो कहा जाता है बात कम लात ज्यादा, मार कचर के एकदम चट्टा कहीं का सब एक है। देखिए चार देश कौन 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 कौन, चारों का नाम बोलिए, चारों का नाम बोलिए, चारों का नाम। दक्षिणी कोरिया, उत्तरी कोरिया कौन बोल रहा हूं तो पगला है। दक्षिणी कोरिया, ताइवान, कौन कौन? दक्षिणी कोरिया, ताइवान, हांगकांग, सिंगापुर। दक्षिणी Korea, Taiwan, Hong Kong, Singapore. Sir परमाणु बम का रेंज कितना होता है?
चारों का नाम बता दीजिए। दक्षिणी Korea, Taiwan, Hong Kong, Singapore. Very good, हो गया। ये कर रहे हैं भाई साहब, सर परमाणु बम का रेंज कितना है? तो देखो भैया, ये डिपेंड करता है कि उसकी साइज और वेट कितना है, ये रेंज पे डिपेंड नहीं करता, ये प्रदूषण है। अब जैसे मान लीजिए कि हम सपोज यहाँ पर कहाँ पे बताएं आपको, इंडिया का नक्शा खोल देते हैं। देखिए, अरे भाई इंडिया का खोलेंगे तो फिर अपने देश में परमाणु बम मारेगा आदमी, चाइनवे का खोलते हैं, ले एगरे में मारेंगे परमाणु बम। देखिए चीन का ये शहर है वुहान, जहां से निकला था कोरोना। चीन का शहर वुहान, जहां से क्या निकला, कोरोना। साले सब चमगादड़ खा खाते हैं, इसे खाने का चीज है चमगादड़, सांप, बिच्छू, मगरमच्छ, साले कुछ खा जाते हैं। कोरोना बस साइज में थोड़ा सा बड़ा रहता तो उसको भी खा जाते हैं सब। वुहान से मान लीजिए कि वुहान में आदमी मार दिया परमाणु बम, और परमाणु बम जो मारा तो चाइना में उठ गया आंधी, और आंधी जब उठा ना तो वो हवा लेके चला गया यहाँ पर इस साइड में, संघाई में। तो वुहान में ज्यादा लोग नहीं मरेंगे, <laughs> संघाई में ज्यादा लोग मर जाएंगे, क्योंकि जो हवा मारा है वो कहाँ लेके चला गया है, संघाई की ओर। तो भाई साहब ये परमाणु बम कितना खतरनाक होगा, किस एरिया में ले जाएगा, ये एक तरह का प्रदूषण चीज है। समझ में आ रहा है आप लोग को? किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, जापान तक। हाँ, नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है आप लोग का, सब बैच में बता दिए, आप लोग को भी बता दे। चार सब्जेक्ट एक ही साथ आप लोग को बल्क में दिया जाएगा। एक होगा आपका astronomy, astronomy, topography, topography, geology, zoology नहीं है जियोलॉजी है, और जियोग्राफी, जियोग्राफी, ये चारों मिला के पढ़ेंगे। आपका किसी भी पीसीएस के एग्जाम में पंद्रह क्वेश्चन पूछेगा, एसएससी रेलवे सब में पूछता है ये, पीसीएस के एग्जाम में पंद्रह क्वेश्चन पूछेगा, और नक्शा पढ़ लीजिएगा तो उससे भी बारह पंद्रह क्वेश्चन पूछेगा। यानी अगर आप नक्शा और एटलस पढ़ लेते हैं तो पच्चीस से सत्ताईस क्वेश्चन किसी भी पीसीएस के एग्जाम में आप ठोक के आएंगे, ये गारंटी कहते हैं हम। आपको विश्वास नहीं हो ना तो आप अपने मोहल्ले में मिलिए और कहिए ना कि चाइना से सवाल पूछो हमसे, जितना नक्शा पढ़ लिए पूछिए आपसे, जितने लड़के आपके मोहल्ले में आप उनको फिर आप पढ़ाइए फ्री में, इससे क्या होगा, आपका रिवाइज होगा। हम बता रहे हैं ना कि आप पढ़ के एक दिन भूल जाइएगा, लेकिन हम नहीं भूलेंगे। रीजन हमको दिन रात वही काम है यहाँ पे। तो आप भी अपने गांव में तीन चार लड़कों को ग्रुप बनाइए और उसको कहिए कि ऐसे पढ़ो यहाँ पर, समझ में आ गया नहीं आ गया, किसी को कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो ये पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, इसका बैच स्टार्ट होगा आपका अगले मंडे को, इसकी टाइमिंग रहेगी बारह बजे। आप ही लोग को ध्यान में रख के किया गया है बारह बजे। बारह से एक आप ज्योग्राफी पढ़ेंगे और एक से दो आप नक्शा पढ़ लेंगे। आपके लिए कंफर्म तीस नंबर लेके चले जाइए आपका। इसका फी रखा गया है, अब देखिए चारों सब्जेक्ट इंक्लूड है, इसका फी रखा गया आपका दो सौ रुपये।
ठीक है, दो सौ रुपये। इसका एडमिशन ओपन कब होगा? कल से ओपन होगा। ओपन कब से होगा? कल से। एडमिशन ओपन नहीं, एडमिशन नामांकन एडमिशन कल से होगा, ठीक है। चार दिन तक इसका फ़ीस कितना रहेगा? दो सौ ही रहेगा। चार दिन तक इसका फ़ीस 200 रहेगा, इसलिए आप इत्मीनान से एडमिशन लेंगे, कोई हड़बड़ी की जल्दी नहीं। कल भी ले सकते हैं, परसों भी ले सकते हैं, नर्स यानी फ्राइडे तक आप अगर एडमिशन लेंगे तो चार सौ रुपये ही रहेगा। फ्राइडे के दिन हम इसकी घोषणा यूट्यूब पर कर देंगे, फिर फ़ीस इसका बढ़ सकता है। अब देखिए ध्यान से, इसके जो क्लासेज स्टार्ट होंगे वो मंडे से होंगे। अभी से आप परचेज करके अब चिल्लाने मत लगिएगा कि मेरा ज्योग्राफी का क्लास नहीं खुल रहा है, क्योंकि जब तक एडमिशन चालू रहेगा क्लास नहीं लेंगे, क्योंकि एक बार भुक्त भोगी रह चुके हैं। इधर लाइव पढ़ा रहे हैं, उधर दस हज़ार लड़कों ने एडमिशन ले लिया, अचानक सर्वर पे जुड़ेंगे, सर्वर बैठ जाता है। इसलिए पहला एक हफ्ता आपका एडमिशन होगा, जब एडमिशन क्लोज हो जाएगा तो हम आपको क्लासेज स्टार्ट कर देंगे। परचेज कब से होगा? कल से होगा। आज जाके कुचर कुचर मत करना लोग, कल से परचेज होगा। दूसरा, क्लासेज कब से स्टार्ट होंगे? मंडे से। परचेज करके शांति से बैठ जाइएगा, मंडे से खुलेगा, उससे पहले खुलेगा ही नहीं। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? मंडे से खुलेगा। उसके बाद देखिए ज्योग्राफी का क्लास है, मंडे से खुलने वाला है। अब बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है आप लोग को। अपने भैया भाभी लोग को इन्फॉर्म कर दीजिएगा कि जल्दी जल्दी पढ़ ले भैया, क्योंकि सर एडमिशन भर जाता है तो फिर लेने में दिक्कत हो जाता है। अरे एक सौ निन्यानवे और दो सौ में क्या अंतर है रे बउआ? हो गया बाबू, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं इस सबको। इसका एडमिशन कल से ले लेंगे, अपने भैया भाभी लोग को आप लोग इन्फॉर्म कर दीजिएगा, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कल इसके आगे समझा देंगे आप लोग को, समझ आया? चलिए, फ़ी इतना ही है बाबू। देखिए ज़्यादा फ़ी कम करेंगे आलतू फालतू लड़के आ जाते हैं। हम भुगत चुके हैं ग्यारह रुपया फ़ी देख के, इक्यावन रुपया फ़ीस देख के, एकदम आलतू फालतू आ गया, ऐसा दिमाग खराब कर देता है। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। और वैसे भी बहुत कम फ़ी है भाई, चार सौ, चार सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं आपको। चलिए आज के लिए इतना ही रहने देते हैं।